Pali में पति पत्नी द्वारा हनी ट्रैप के मामले में अब गैंग की तीसरी महिला को पुलिस ने पकड़ लिया है, जो दिल्ली की रहने वाली है। युवती शहर के कई प्रतिष्ठित लोगों को मीठी-मीठी बातें कर अपने जाल में फंसा चुकी है। युवती का नाम श्वेता उर्फ शीतल है। उसने जिससे शादी की थी वो चार साल से जेल में बंद है। वहीं पैसों की तंगी से परेशान श्वेता ने रमेश चौधरी और भावना की हनी ट्रैप गैंग को ज्वाइन कर लिया। नई दिल्ली के कटरा गोकुल शाह सीताराम बाजार निवासी पैंतीस वर्षीय श्वेता उर्फ शीतल की शादी पंकज शर्मा से हुई थी। किसी मामले में पंकज को जेल हो गई। पिछले चार साल से ज्यादा समय से वह जेल में बंद है। पिता की मौत हो चुकी है। आर्थिक रूप से कमजोर परिवार से होने के कारण श्वेता वृद्ध मां पर बोझ नहीं बनना चाहती थी, इसलिए काम ढूंढने लगी। इस दौरान स्पा सेंटर से जुड़ गई। करीब दो साल पहले श्वेता दिल्ली से राजस्थान आई। उसने कुंभलगढ़, Pali, जालौर, बाड़मेर के स्पा सेंटर में काम किया। गणेश और श्वेता स्पा में साथ काम करते थे। उसी ने भावना से मिलवाया। हनी ट्रैप प्रकरण से जुड़ा गणेश देवासी Pali शहर के एक स्पा सेंटर में मैनेजर का काम देखता था। उसी स्पा में श्वेता भी काम करती थी। गणेश ने बाद में स्पा छोड़ दिया, जो रमेश चौधरी के गिरोह से जुड़ गया। गणेश ने ही श्वेता को भावना से मिलवाया। एक से ज्यादा लोगों को फंसाना होता था तो वह श्वेता को बुला लेते थे। श्वेता का काम भी फोन पर लोगों से मीठी-मीठी बातें कर उन्हें घर तक लाने का रहता था। पुलिस की अभी तक की जांच में सामने आया है कि श्वेता इस गिरोह के साथ शामिल रही है।